स्टडी 24 Udaipur में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम NCERT सिलेबस जो क्लास ट्वेल्थ का है, उसमें Economics की दो बुक्स हैं। एक तो है समष्टि अर्थशास्त्र मैक्रो Economics और दूसरी इंडियन इकोनॉमी के बारे में है, भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में है। तो आज हम भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित जो बुक है, उसका फ़र्स्ट लेसन आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो हमारा लेसन है, वो है स्वतंत्रता की पूर्व संध्या पर भारतीय अर्थव्यवस्था। कि देखिए, भारत जब ब्रिटेन का गुलाम था तो 1947 में जब भारत को स्वतंत्रता मिली थी तो उस समय भारतीय अर्थव्यवस्था की क्या स्थिति थी? अब देखिए, भारतीय अर्थव्यवस्था आ गया यहाँ पे तो अर्थव्यवस्था का मतलब क्या हो गया एक तरह से कि हमारी जो आर्थिक क्रियाएँ थी, जैसे कि कृषि क्षेत्र था, उसकी क्या स्थिति थी, जो औद्योगिक क्षेत्र था उसकी क्या स्थिति थी, विदेशी व्यापार, आधारभूत संरचना, जनसंख्या की संरचना, व्यावसायिक संरचना, जो निर्धनता है, ठीक है, इन जो ये सारी जो क्रियाएँ हैं वो एक तरह से क्या हैं, अर्थव्यवस्था से संबंधित हैं। तो इन सभी की स्वतंत्रता के समय क्या स्थिति थी उसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि जब भारत 1947 में स्वतंत्र हुआ था तो उसमें भारतीय अर्थव्यवस्था की जो स्थिति है वो किस प्रकार की थी, मतलब कृषि क्षेत्र की क्या स्थिति थी, औद्योगिक क्षेत्र जो था उसकी क्या स्थिति थी, विदेशी व्यापार की क्या स्थिति थी, यहाँ की जो आधारभूत संरचनाएँ थी, सड़क, बिजली, पानी, ठीक है, इनकी क्या स्थिति थी, जनसंख्या की जो संरचना है वो किस प्रकार की थी, जन्म दर, वृद्धि दर किस प्रकार की थी। तो इन सभी के बारे में आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर हम निष्कर्ष रूप से देखें तो जब भारत स्वतंत्र हुआ था तो उसमें भारत की जो अर्थव्यवस्था थी उसकी एक तरह से हालत क्या थी, बहुत ही खराब थी, क्योंकि ब्रिटिश शासकों द्वारा भारत के ऊपर जो शासन किया गया था या ब्रिटेन ने भारत को जब गुलाम बनाया था तो उसका मुख्य उद्देश्य क्या था, अपने देश जो ब्रिटेन है उसका विकास करना, वहां की विकास की जो गति है, वहां की जो औद्योगिकरण की प्रक्रिया है उसको एक तरह से तेज करना। और इसलिए उन्होंने भारतीय अर्थव्यवस्था, भारत के जितने भी प्राकृतिक संसाधन हैं, भारत की जो संपत्ति थी उसको यहाँ से एक तरह से अपने देश ब्रिटेन में भेजने का ही कार्य किया है। तो इस तरीके से भारत जब स्वतंत्र हुआ था तो उसमें भारतीय अर्थव्यवस्था की स्थिति बहुत ही खराब थी। या हम कह सकते हैं कि भारतीय अर्थव्यवस्था की उसमें जो स्थिति थी वो किस प्रकार की थी, अपंग अर्थव्यवस्था थी, क्रिपल्ड इकोनॉमी थी। इसका मतलब क्या हो गया, अपंग अर्थव्यवस्था का मतलब कि हमें अपने देश का विकास करने के लिए जो जरूरी संसाधन चाहिए वो हमारे पास में उपलब्ध नहीं थे, क्योंकि भारत ने अपने देखो, अपने देश का विकास करने के लिए हमको किसकी आवश्यकता पड़ती है? संसाधनों की, संपत्ति की। लेकिन ब्रिटिश उपनिवेशक शासक जो थे उन्होंने क्या किया था, हमारे देश की संपत्ति को लूट के वो कहाँ पे ले गए? अपने देश में ले गए। इसलिए हमारे पास में इसकी एक तरह से क्या हो गई थी? कमी हो गई थी। हम जानते हैं कि देखो भारत को एक तरह से पहले क्या कहा जाता था? सोने की चिड़िया कहा जाता था। मतलब भारत जब स्वतंत्र हुआ था उससे पहले, ठीक है, ब्रिटिश शासन शासन जब आया था उससे पहले की अगर हम बात करें तो भारत एक तरह से क्या था? सोने की चिड़िया था। हमारे पास में बहुत संपत्ति थी, बहुत प्राकृतिक संसाधन थे। लेकिन ब्रिटिश शासकों के द्वारा जब भारत को गुलाम बनाया गया था तो धीरे धीरे उन्होंने एक तरह से क्या किया, हमारी संपत्तियों को यहाँ से लेकर वो कहाँ पे ले गए? एक तरह से अपने देश में ले गए। अब देखिए, अगर हम थोड़ा बहुत पहले की अगर हम बात करें तो ब्रिटिश शासन काल जो है वो कब से प्रारंभ हुआ था? सोलहवीं सदी से, जैसे थोड़ा थोड़ा स्टार्ट हो गया था। सोलहवीं सदी से अगर हम पहले की बात कर रहे हैं तो पहले भारत पर जो शासन था ब्रिटिश शासकों से पहले वो मुगल बादशाहों का था। एक तरह से मुगल बादशाह जैसे अंतिम जो हमारा जहांगीर था उन्होंने एक तरह से शासन किया था। और मुगल बादशाह जो जहांगीर है उसका शासन जैसे सोलहवीं सदी के आसपास था। अब सोलहवीं सदी में ब्रिटिश शासक जो थे, ठीक है, ब्रिटेन की उसमें महारानी कौन थी? एलिजाबेथ थी। तो वहाँ से कुछ लोगों ने एक तरह से अनुमति प्राप्त करके भारत में व्यापार करने की एक तरह से इच्छा जाहिर की थी। और वहाँ से वहाँ की जो महारानी थी एलिजाबेथ, उनसे अनुमति लेकर, ठीक है, मतलब अनुमति लेकर एक तरह से उस समय भारत का जो मुगल बादशाह था जहांगीर था, उनसे उन्होंने यहाँ पे अपने देश में व्यापार करने की अनुमति ली थी। और उस समय व्यापारिक केंद्र प्रमुख एक तरह से सूरत था। तो सबसे पहले इंग्लैंड की एक कंपनी जिसकी स्थापना कब हुई थी? सोलहवीं सदी में। सोलहवीं सदी में इंग्लैंड में कंपनी की स्थापना हुई थी, ईस्ट इंडिया कंपनी। तो ईस्ट इंडिया कंपनी के कुछ लोग सबसे पहले यहाँ पे सर्वे करने आए थे और बाद में 1608 में, ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में सबसे पहले जो प्रमुख व्यापारिक केंद्र था सूरत, वहाँ से अपना व्यापार करना प्रारंभ किया था। और धीरे-धीरे फिर उन्होंने क्या किया, प्रमुख जो व्यापारिक केंद्र थे उनका अपना विस्तार किया। बंगाल हो गया, सूरत हो गया, पूर्वी भारत हो गया, तो सभी जगह धीरे-धीरे उन्होंने क्या किया, अपने व्यापारिक केंद्रों का विस्तार किया था। और कुछ समय बाद में अगर हम देखें तो धीरे-धीरे पूरे भारत के ऊपर एक तरह से जो ब्रिटिश शासक थे उनका एक तरह से एकाधिकार हो गया। पूरे पर शासन जो करने लगे वो कौन करने लगे थे? ब्रिटिश शासक। जैसे हम मुख्य रूप से अगर देखें तो अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद में अठारह सौ अट्ठावन से अगर हम कह सकते हैं भारतीय अर्थव्यवस्था थी या भारत के ऊपर पूर्ण रूप से सभी क्षेत्रों पर किसका अधिकार हो गया था? ब्रिटिश शासकों का। अब देखिए ब्रिटिश शासकों का जो उद्देश्य था वो तो हमने देख लिया था, भारतीय अर्थव्यवस्था को उन्होंने एक तरह से बहुत खराब कर दिया था। तो जब भारत स्वतंत्र हुआ था तो उसमें भारतीय अर्थव्यवस्था की क्या स्थिति, उनको हम अलग-अलग बिंदुओं के आधार पर समझने का प्रयास करते हैं।
सबसे पहले अगर हम देखें कि भारतीय अर्थव्यवस्था की जो स्थिति, यहाँ का जो आर्थिक विकास का जो स्तर था वो एक तरह से क्या था, निम्न था। आर्थिक विकास की अगर हम बात करें, आर्थिक विकास को मापने के लिए जैसे जो जीडीपी है या प्रति व्यक्ति आय है, इनका प्रयोग किया जाता है। तो जब भारत स्वतंत्र हुआ था तो उसमें भारतीय अर्थव्यवस्था जो थी, आर्थिक विकास का निम्न स्तर था, या अर्थव्यवस्था जो थी वो एक तरह से क्या थी, स्थिर अर्थव्यवस्था थी, जिसमें विकास का एक तरह से निरंतर विकास का जो अभाव था। जीडीपी और प्रति व्यक्ति आय में निरंतर वृद्धि की जो हम बात कर रहे हैं वो एक तरह से क्या थी, स्थिर थी। अब देखिए जो ब्रिटिश शासक थे उन्होंने भारत में कभी भी राष्ट्रीय आय या प्रति व्यक्ति आय का अनुमान लगाने की रुचि नहीं ली थी। ठीक है, जो ब्रिटिश उपनिवेशक शासक थे उनका मुख्य उद्देश्य क्या था, अपने देश ब्रिटेन, ठीक है, ब्रिटेन को जैसे यूनाइटेड किंगडम भी कहा जाता है, यूके, यूके, ब्रिटेन या उसका आधुनिक समय में अभी जो नाम है वो क्या है, इंग्लैंड। ये सभी एक ही बात है, कहीं कहीं पर यूके लिखा होता है, कहीं पर ब्रिटेन लिखा होगा, कहीं पे इंग्लैंड लिखा होगा। तो ब्रिटिश उपनिवेशक शासक जो थे उनका मुख्य उद्देश्य क्या था, अपने देश का विकास करना, वहां की जो औद्योगिकरण की प्रक्रिया है उसको तेज करना। इसलिए भारत की राष्ट्रीय आय, जीडीपी या प्रति व्यक्ति आय की क्या स्थिति थी, उनकी गणना करने में उसे उन्होंने किसी प्रकार की कोई रुचि नहीं ली थी, क्योंकि उनका जो आर्थिक केंद्र का बिंदु था वो क्या था, अपना देश था, केवल ब्रिटेन ही था। अब देखिए जो निजी स्तर पर अगर हम देखें, कुछ भारतीय विद्वान थे, उन्होंने राष्ट्रीय आय और प्रति व्यक्ति आय के बारे में अनुमान लगाए थे। सबसे पहले अगर हम भारत में देखें तो भारत में प्रति व्यक्ति आय का जो अनुमान है वो कब लगाया गया था, 1967-68 में। और किसने लगाया था, दादा भाई नौरोजी ने। सबसे पहले भारत में प्रति व्यक्ति आय का जो अनुमान है वो, या राष्ट्रीय आय का जो अनुमान है वो 1967-68 में किसके द्वारा लगाया गया था, दादा भाई नौरोजी के द्वारा। और उसमें भारत की जो प्रति व्यक्ति आय की गणना की गई थी वो कितनी थी, बीस रुपए। ठीक है, भारत की प्रति व्यक्ति आय कितनी थी उसमें, बीस रुपए। अनुमान किसने लगाया था, दादा भाई दादा भाई नौरोजी ने। और उसके बाद में अन्य भारतीय विद्वान हैं जैसे विलियम डिग्बी है, फिंडले शिराज हैं, doctor V K R V Rao हैं, R C R C Desai हैं, इन सभी ने भी भारत की राष्ट्रीय आय प्रति व्यक्ति आय के बारे में अनुमान लगाए थे। तो सबसे पहले जो अनुमान लगाए थे वो दादा भाई नौरोजी ने लगाए थे 1967-68 के लिए। और ये जो अनुमान है वो उनकी बुक पब्लिश हुई थी 1876 में। उस बुक में उन्होंने अपने ये प्रति व्यक्ति आय, राष्ट्रीय आय की जो गणना थी उसके विचार आए थे। तो किस सन के लिए किए थे उन्होंने? 1967-68 के लिए। और किस बुक में? जो 1876 में प्रकाशित हुई थी। तो क्लियर हो गया। अब देखिए भारत जब स्वतंत्र हुआ था, देखिए जो प्रति व्यक्ति आय 1967-68 में कितनी थी? 20 रुपए थी। लेकिन जब भारत स्वतंत्र हुआ था तो स्वतंत्रता के समय भी भारत की जो प्रति व्यक्ति आय का स्तर था वो एक तरह से क्या था? निम्न था। 1947-48 में भारत की जो प्रति व्यक्ति आय थी वो कितनी थी? 230 रुपए प्रति व्यक्ति। क्लियर हो गया। 1947-48 में जब भारत स्वतंत्र हुआ था तो उसमें भारत की जो प्रति व्यक्ति आय थी वो कितनी थी? 230 रुपए थी। और जो विद्वान थे डॉक्टर वी के आर वी राव, उन्होंने भारत की जीडीपी के बारे में जो अनुमान लगाया था तो उन्होंने क्या बताया कि भारत की जो जीडीपी है उसमें वार्षिक वृद्धि जो है वो कितनी एक तरह से दो प्रतिशत से भी कम है। ठीक है, भारत की जीडीपी में जो वृद्धि की दर है वो एक तरह से क्या थी उस समय? दो प्रतिशत से कम थी। और प्रति व्यक्ति आय में जो वृद्धि दर थी वो एक तरह से क्या थी? आधा प्रतिशत ही थी, जीरो पॉइंट पाँच प्रतिशत थी। तो ये दोनों बातें आपको याद रखनी है कि जब भारत स्वतंत्र हुआ था तो उसमें भारत की जीडीपी की जो वार्षिक वृद्धि दर थी, वार्षिक वृद्धि दर वो कितनी थी? दो प्रतिशत से भी कम थी। और प्रति व्यक्ति आय की जो वृद्धि दर थी वो कितनी थी? जीरो पॉइंट पाँच प्रतिशत थी। क्लियर हो गया। तो यहाँ तक अगर इस आंकड़ों के आधार पर हम देखें कि प्रति व्यक्ति आय कम थी, प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि दर और जीडीपी में वृद्धि दर एक तरह से क्या थी? कम थी। तो इस आधार पर हम कह सकते हैं कि भारत का जो आर्थिक विकास का स्तर था वो एक तरह से क्या था? निम्न था। आर्थिक विकास को मापने के लिए जीडीपी और प्रति व्यक्ति आय जो है उनके आंकड़ों का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, आर्थिक विकास को मापने के लिए जनरली हम क्या करते हैं? इन आंकड़ों का प्रयोग करते हैं। साथ ही साथ बहुत सारी अन्य बातें और भी होती है, ठीक है, जिनके बारे में आगे हम डिस्कस करेंगे। अब देखिए दूसरा हम देखते हैं कि जब भारत स्वतंत्र हुआ था तो उसमें कृषि क्षेत्र की क्या स्थिति थी। तो देखिए सभी क्षेत्रों में अगर हम देखें, चाहे वो कोई सा भी क्षेत्र हो, आधारभूत संरचना की बात कर रहे हैं, विदेशी व्यापार की बात करें, कृषि क्षेत्र की बात करें, औद्योगिक क्षेत्र की बात करें, तो इन सभी में भारतीय अर्थव्यवस्था की जो स्थिति थी वो अच्छी नहीं थी। तो कृषि क्षेत्र में भी एक तरह से क्या था? पिछड़ापन था। जो अधिकांश जनसंख्या थी उस समय 70 से लेकर 75 परसेंट तक जो जनसंख्या थी वो एक तरह से कृषि कार्यों में लगी हुई थी। अब देखिए 70 से 75 प्रतिशत जनसंख्या कृषि कार्यों में लगी थी, लेकिन जीडीपी में कृषि क्षेत्र का जो योगदान था वो कितना था? केवल 50 परसेंट ही था। मतलब कि कृषि क्षेत्र में जनसंख्या कितनी लगी हुई थी? 70 से 75 परसेंट तक, लेकिन कृषि क्षेत्र का जो योगदान था वो था कितना था? जीडीपी में केवल 50 प्रतिशत था। इसका मतलब हो गया कि कृषि क्षेत्र की जो उत्पादकता थी वो एक तरह से क्या थी? बहुत ही कम थी।
क्लियर हो गया? कृषि क्षेत्र में पिछड़ापन था। अधिकांश जनसंख्या अपने जीविकोपार्जन के लिए कृषि कार्य में लगी हुई थी। कितने प्रतिशत जनसंख्या? लगभग सत्तर से पिचहत्तर प्रतिशत जनसंख्या है जो है वो अपनी आजीविका के लिए कृषि कार्य में लगी हुई थी और उनमें से अधिकांश जनसंख्या जो है वो गांवों में निवास करती थी। लगभग पिचासी प्रतिशत जनसंख्या थी जो वो गांवों में निवास करती थी और आजीविका के लिए कृषि के ऊपर ही निर्भर थी। लेकिन जीडीपी में कृषि का जो योगदान था वो कितना था? केवल 50 परसेंट था। कृषि जो थी वो एक तरह से मानसून के ऊपर निर्भर थी। इस कारण से कृषि की जो उत्पादकता थी वो एक तरह से क्या थी? बहुत ही निम्न थी। अब देखिए कृषि की जो उत्पादकता है वो बहुत ही कम थी, उसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं कि कृषि क्षेत्र में भारत एक तरह से पिछड़ा हुआ था। तो पिछड़ा हुआ था या कृषि क्षेत्र में उत्पादन एक तरह से क्या था? कम था। तो उसके कौन कौन से कारण थे? तो कृषि में निम्न उत्पादकता या कृषि में पिछड़ेपन के कौन कौन से कारण थे? तो सबसे पहला हमारा है भू राजस्व व्यवस्था। ठीक है, सबसे पहले अगर हम देखें भू राजस्व व्यवस्था की अगर हम बात करें, भू राजस्व व्यवस्था में जैसे उस समय अगर हम देखें तो जामीदारी व्यवस्था है, महलवारी व्यवस्था है, रैयतवाड़ी व्यवस्था है, इस प्रकार की जो व्यवस्था है वो चलन में थी और इनके कारण क्या हुआ था, जो कृषि उत्पादन था वो एक तरह से क्या होता था, कम होता था। अब देखिए ये जो हम बात कर रहे हैं कि ये कौन-कौन सी व्यवस्थाएँ थी, जैसे जामीदारी व्यवस्था है। तो जामीदारी व्यवस्था में क्या होता था कि जो किसान होते थे वो भूमि के मालिक नहीं होते थे, मतलब जो अंग्रेज होते थे या जो बड़े-बड़े जो लोग होते थे, जामीदार जिनको कहा जाता था, वो एक तरह से भूमि के मालिक होते थे। ठीक है, भूमि के मालिक कौन थे? अंग्रेज लोग थे या बड़े-बड़े जो जामीदार जिनको कहा जाता है। और कृषक जो होते थे, जो किसान होते थे, जो उनकी भूमि पर कृषि करते थे, वो उनकी एक तरह से प्रजा होती थी, वो एक तरह से कृषक होती थी। और अगर अर्थव्यवस्था में उत्पादन नहीं भी होता था तो भी उनको एक निश्चित भाग एक तरह से उनको देना पड़ता था। तो जामीदारी व्यवस्था में भूमि का जो मालिक होता था वो अंग्रेज या जामीदार लोग होते थे, और जो कृषक लोग होते थे वो उनके एक तरह से दास थे, वो उनके यहाँ पे कृषि का कार्य करते थे और उनको लगान के रूप में, कृषि कर के रूप में एक तरह से अपने जो कृषि उत्पादन है उसका एक निश्चित भाग उनको देना पड़ता था। लेकिन ये जो सिस्टम था वो एक तरह से बहुत ही खराब था। जो जामीदारी लोग थे वो कृषक के ऊपर एक तरह से शोषण करते थे। इसी तरीके से महलवारी व्यवस्था थी। तो महलवारी व्यवस्था में क्या होता था कि जो आ, महल का मतलब एक तरह से क्या हो गया, गांव हो गया, गांव या कस्बा। जो उस समय की अगर हम बात करें तो उन्होंने एक सिस्टम प्रारंभ किया था कि पूरे गांव को उन्होंने एक तरह से पूरी एक गाँव को एक इकाई मान लिया था और करों का जो भुगतान किया जाता था वो सामूहिक रूप से किया जाता था, पूरे गाँव के द्वारा करों का भुगतान किया जाता था। और इस प्रकार की जो व्यवस्था है वो उस समय जैसे उत्तर प्रदेश है, पंजाब है, मध्य भारत है, वहाँ पर उन्होंने लागू की थी। और जामींदारी व्यवस्था उस समय मुख्य रूप से जो पूर्वी भारत है, वर्तमान समय में जो बंगाल है, वहाँ पे एक तरह से उन्होंने लागू की थी। तो महलवारी व्यवस्था में एक तरह से क्या होता था कि करों का जो भुगतान है वो सामूहिक रूप से किया जाता था, पूरे गाँव को एक इकाई माना जाता था, एक पूरे कस्बे को, पूरे गाँव को इकाई मानकर उस पूरे के द्वारा एक तरह से करों का भुगतान किया जाता था। तो इस व्यवस्था के कारण भी क्या हुआ था कि कृषि उत्पादकता जो थी वो एक तरह से निम्न थी। साथ ही साथ उसमें कुछ भागों में जैसे रेतवाड़ी व्यवस्था भी थी, जैसे कि मद्रास है जैसे, ठीक है, मद्रास में सबसे पहले रेतवाड़ी व्यवस्था को प्रारंभ किया गया था। और रेतवाड़ी व्यवस्था में क्या होता था कि जो अंग्रेज कंपनी थी और रेत का मतलब क्या होता है किसानों से, तो उन दोनों में सीधा संबंध होता था, दोनों आपस में एक समझौता कर लेते थे और राजस्व का कितना भुगतान करना है उसका निर्धारण एक तरह से कर लेते थे। तो किसान लोग होते थे वो डायरेक्टली कंपनी को एक तरह से लगान देते थे, उसमें बिचौलिए नहीं होते थे। लेकिन साथ ही साथ उसमें क्या किया था कि जो भूमि थी उसका जो अधिकार है वो किसको दिया गया था, किसानों को दिया गया था। लेकिन जब किसान कर देने की स्थिति में नहीं थे तो उसमें उनसे भूमि वापस ले ली जाती थी। तो इस प्रकार से ये जो भू राजस्व व्यवस्था थी वो एक तरह से क्या थी, दोषपूर्ण थी। दूसरा हमारा कृषि का व्यवसायीकरण कि जो अंग्रेज थे, ब्रिटिश शासक थे, उन्होंने क्या किया था, मुख्य रूप से जो खाद्यान्नों की आवश्यकता होती थी उस पर जोर नहीं दिया था। उनका उद्देश्य तो क्या था, अपने देश में जो औद्योगिकरण की प्रक्रिया प्रारंभ हो गई थी ब्रिटेन में, उसको एक तरह से तेज करना। इसलिए उन्होंने क्या किया था, कृषि का व्यावसायीकरण किया, मतलब जो व्यावसायिक प्रकार की फसलें थी उनके उत्पादन पर जोर दिया था, जैसे मसाले हो गए, कॉटन हो गया है, तो इस प्रकार की जो व्यावसायिक फसलें थी उनके उत्पादन पर जोर दिया था और खाद्यान्न फसलें के उत्पादन पर जोर नहीं दिया था, इसलिए उस समय भूखमरी की समस्या भी होती थी। साथ ही साथ मानसून पर अत्यधिक निर्भरता कि जो कृषि थी वो एक तरह से सिंचाई के साधनों का अभाव था, आधुनिक तकनीक का अभाव था, इस वजह से कृषि की उत्पादकता कम थी, क्योंकि मानसून पर निर्भर थी कृषि। कृषि जो थी वो मानसून पर निर्भर थी। अगर मानसून अच्छा होता था तो कृषि की उत्पादकता अच्छी होती थी, कृषि उत्पादन अच्छा होता था। लेकिन जब मानसून बारिश नहीं होती थी तो उस समय कृषि उत्पादन में कमी आ जाती। तो सिंचाई के साधनों और आधुनिक तकनीक का अभाव होने से भी कृषि की जो उत्पादकता थी वो एक तरह से उस समय निम्न थी।
ये तो हो गई हमारी कृषि क्षेत्र की बात। अब हम बात करते हैं कि जो औद्योगिक क्षेत्र था उसकी क्या स्थिति थी। औद्योगिक क्षेत्र उद्योगों में जैसे हमने भी पढ़ा था कि जो अधिकांश जनसंख्या थी, सत्तर से पिचहत्तर प्रतिशत जनसंख्या थी, अपने जीविकोपार्जन के लिए, आजीविका के लिए कृषि कार्यों में लगी हुई थी। इसलिए हम कह सकते हैं कि जो औद्योगिक क्षेत्र है उसमें कम जनसंख्या लगी हुई थी और साथ ही साथ औद्योगिक क्षेत्र में भारत पिछड़ा हुआ था, क्योंकि आधुनिक टेक्नोलॉजी की जो आवश्यकता होती है वो उस समय उपलब्ध नहीं होती थी। औद्योगिकरण की जो प्रक्रिया ब्रिटेन में प्रारंभ हो गई थी, उनका भी दो उद्देश्य था, दोहरा उद्देश्य था। दोहरा उद्देश्य क्या था कि वो यहाँ से भारत से क्या करते थे, जो प्राथमिक वस्तुएँ होती थी, जो कच्चा माल थे, उसको अपने देश में ले जाके, ठीक है, ब्रिटेन में ले जाके वहाँ से जो मशीनों से वस्तु बनती थी वापस उसको भारत में लाके बेचते थे। इस तरीके से वो अपने दोहरे उद्देश्य को पूरा करते थे। यहाँ से कच्चा माल, प्राकृतिक संसाधन ले गए, ले गए लूट के, और वहाँ से निर्मित निर्मित माल, जो मशीनों से माल बनता था वो दिखने में अच्छा होता था, सस्ता होता था, उसे भारतीय बाजारों में ला देते थे। तो दोहरे दोनों तरीके से वो एक तरह से क्या करते थे, कमाई करते थे, भारतीय जो संपत्ति थी उसको एक तरह से लूटते थे। साथ ही साथ उसमें अगर हम देखें वी औद्योगिकरण की बात करें तो वी औद्योगिकरण का मतलब क्या हो गया कि हमारे यहाँ पे जो छोटे उद्योग धंधे थे उनको भी उन्होंने एक तरह से नष्ट कर दिया था। जो छोटे-छोटे कुटीर उद्योग थे, हस्तशिल्प उद्योग थे, जिनको हैंडीक्राफ्ट हम कह सकते हैं, तो उन उद्योगों का भी नाश कर दिया, क्योंकि उन्होंने क्या किया था, यहाँ से कच्चा माल ले जाके ब्रिटेन में ले जाके वहां से मशीनों से जो माल बनता था उसको लाके भारतीय बाजारों में भर दिया था। इससे हमारे जो हैंडीक्राफ्ट उद्योग थे, हस्तशिल्प उद्योग थे, उनका जो माल बनता था वो एक तरह से उनके सामने नहीं टिक पाया, क्योंकि मशीनों से जो माल बनता था वो दिखने में अच्छा होता था, सस्ता होता था, जिससे हमारे यहाँ के जो हस्तशिल्प उद्योग थे वो धीरे-धीरे नष्ट हो गए। तो वी औद्योगिकरण का मतलब ये होता है कि जो जनसंख्या औद्योगिक कार्यों में लगी हुई थी उसका जो हस्तांतरण धीरे-धीरे वो कहाँ पे हो गया, वापस कृषि कार्यों की तरफ हो गया, क्योंकि हस्तशिल्प और हैंडीक्राफ्ट उद्योग जो उस समय चलन में थे उनका धीरे-धीरे नष्ट होना प्रारंभ हो गया था औद्योगिकरण की प्रक्रिया प्रारंभ होने से। औद्योगिकरण की प्रक्रिया कहाँ प्रारंभ हो गई थी, ब्रिटेन में। तो वहां से जो निर्मित माल भारत आता था उसको लोग खरीदने लग गए थे, जिससे यहाँ के जो हस्तशिल्प उद्योग थे उनका ना, नाश हो गया, और ये जो जनसंख्या हस्तशिल्प उद्योगों के कार्यों में लगी हुई थी वो पुनः किधर चली गई, कृषि कार्यों में। साथ ही साथ हम देखें उस समय पूंजीगत वस्तुओं के जो उद्योग थे उनका अभाव था। यहाँ पे हमारे यहाँ पे छोटे-छोटे उद्योग थे, केवल हस्तशिल्प उद्योग थे, कुटीर उद्योग थे, लेकिन धीरे-धीरे वो भी समाप्त हो गए। पूंजीगत उद्योग हमारे यहाँ पे उस समय नहीं थे, बहुत ही कम थे एक तरह से। साथ ही साथ जो सार्वजनिक क्षेत्र थे उनका विस्तार भी नहीं हो पाया था, क्योंकि ब्रिटिश उपनिवेश थे, ब्रिटिश शासक जो थे वो एक तरह से क्या करते थे, हमारे यहाँ पे उद्योग लगाने में रुचि नहीं लेते थे, वो तो यहाँ से केवल कच्चा माल अपने देश में ले जाते थे। इसलिए भारत में सार्वजनिक क्षेत्र का विस्तार भी एक तरह से सीमित हुआ था। साथ ही साथ उनकी जो टेरिफ पॉलिसी थी वो भी एक तरह से पक्षपातपूर्ण थी, भेदभावपूर्ण थी। मतलब भारतीयों के द्वारा अगर किन्हीं वस्तुओं का निर्यात किया जाता था या आयात किया जाता था, उन पर टैक्स की रेट ज़्यादा होती थी। और जो अंग्रेज़ थे वो अगर किसी वस्तु को बाहर भेजते थे या मंगाते थे तो उस पर टैक्स एक तरह से कम लिया जाता था। इस वजह से भी भारतीय उद्योगों का धीरे धीरे पतन हो गया था। तो टेरिफ पॉलिसी जो थी वो एक तरह से भेदभावपूर्ण थी। और साथ ही साथ जो कुटीर उद्योग थे, हस्तशिल्प उद्योग थे, उनमें जो माल बनता था उनको एक तरह से क्या करना पड़ता था, इंग्लैंड में मशीनों से उत्पादित वस्तुओं से कंपटीशन, प्रतिस्पर्धा करनी पड़ती थी और जिनके सामने भारतीय हस्तशिल्प उत्पाद है वो टिक नहीं पाए और धीरे-धीरे इन उद्योगों का एक तरह से क्या हो गया था, नाश हो गया था। अब देखिए भारत में अगर हम हेवी जो इंडस्ट्री है, भारी और आधारभूत उद्योगों का अभाव था। भारत में सबसे पहले जो आधारभूत उद्योग हैं उसकी स्थापना कब हुई थी? Tata iron and steel company की स्थापना हुई थी 1907 में। तो आपको ध्यान रखना है, Tata iron and steel company जो भारी एवं आधारभूत उद्योग था उसकी स्थापना बंगाल में कब हुई थी? 1907 में। ठीक है, जिसका शॉर्ट नाम क्या है? टिस्को। टिस्को का फुल, फुल फॉर्म क्या है? Tata iron and steel company. ठीक है, लोहा एवं इस्पात उद्योग जो भारी उद्योगों के अंतर्गत आता है, सबसे पहले भारत में कब स्थापित हुआ था? 1907 में। और फिर द्वितीय विश्व युद्ध जब हुआ था 1919 के बाद में अगर हम देखें तो फिर धीरे-धीरे और आधारभूत और जो भारी उद्योग थे उनका धीरे-धीरे विकास हुआ था, लेकिन सीमित मात्रा में हुआ था। द्वितीय विश्व युद्ध के अगर बाद में देखें हम तो चीनी उद्योग हैं, सीमेंट उद्योग हैं, कागज उद्योग हैं, इन उद्योगों का थोड़ा-थोड़ा विकास हुआ था। और कॉटन मिल की अगर हम बात करें तो कॉटन मिल जो है वो भारत में सबसे पहले महाराष्ट्र और गुजरात में विकसित हुई थी। और जो जूट उद्योग था वो एक तरह से कच्चा माल जैसे बंगाल, ठीक है, जो बांग्लादेश है, ढाका है, वहां पे एक तरह से विस्तार हुआ था उनका। तो जूट उद्योगों का जो विकास है वो बंगाल और कॉटन मिल जो थी वो एक तरह से महाराष्ट्र और गुजरात में उस समय लगाई गई थी। तो देखिए आज के वीडियो में हम इतना ही पढ़ेंगे, कृषि क्षेत्र और औद्योगिक क्षेत्र की क्या स्थिति थी। नेक्स्ट वीडियो में हम बाकी की जो आधारभूत संरचना की क्या स्थिति थी, विदेशी व्यापार की क्या स्थिति थी, इन सभी के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे।